नमस्कार दोस्तों, मैं अर्जुन राजपुरोहित। दोस्तों, आपकी तरफ से काफ़ी बार कमेंट सेक्शन में पूछा गया है कि आप जो कोरियर से रिलेटेड चीज़ें हैं अपने बिजनेस की वो कैसे मैनेज करते हो, मतलब आपके जो ऑर्डर्स है वो आप कैसे शिप करते हो, कैसे उनकी जो है वो ट्रैकिंग मैनेज करते हो, कैसे जो है वो उनकी पेमेंट जो है वो मैनेज होती है, कैश ऑन डिलीवरी से रिलेटेड चीज़ें कैसे मैनेज होती है। तो ये सारे क्वेश्चन जो है वो आपकी तरफ से पूछे गए थे। तो आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम इसी से रिलेटेड डिस्कशन करने वाले हैं कि हम अपने बिजनेस के लिए कुरियर से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ देखिए, देखिए ऑनलाइन बिजनेस के जो भी ऑर्डर्स रहते हैं उनको भेजने के लिए हमें यहाँ पे कुरियर कंपनी की रिक्वायरमेंट होती है। ये आप सबको पता ही है अगर आप E-commerce बिज़नेस शुरू करने की सोच रहे हो तो। तो यहाँ पे देखिए कुरियर कंपनीज आपको मार्केट में बहुत सारी मिल जाएंगी, काफी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, काफी कुरियर एग्रीगेटर्स भी जो है वो अवेलेबल है, काफी कुरियर कंपनी जो है वो भी अवेलेबल है। लेकिन हमें किन किन चीजों का जो है वो ध्यान रखना पड़ता है जब हम अपने बिजनेस के लिए जो है वो कुरियर कंपनी चूज करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज तो देखिए ये देखी जाती है कि वो कुरियर कंपनी की सर्विस जो है वो मैक्सिमम लोकेशन पे होनी चाहिए। मतलब कि कहीं कस्टमर जो है वो ऑनलाइन बिजनेस में कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हैं, देश के किसी भी कोने से जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं। तो वहां से अगर कस्टमर ऑर्डर कर रहे हैं तो उस पर्टिकुलर पिन कोड पे कुरियर कंपनी की सर्विस है कि नहीं है, पहली चीज तो ये देखी जाती है। उसके बाद में देखिए जो दूसरी चीज देखी जाती है, दूसरी चीज ये देखी जाती है कि जो भी कुरियर कंपनी हम चूज कर रहे हैं वो हमें एक वैलिड ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा रही है और वो ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन जो है वो उनकी वेबसाइट पे हम ट्रैक भी कर पा रहे हैं। देखिए काफी सारी कुरियर कंपनीज होती है जो ट्रैकिंग नंबर तो दे देती है हमारे शिपमेंट के लिए, जिसको ए डब्ल्यू बी नंबर बोलते हैं, लेकिन अगर हम उस कुरियर कंपनी की वेबसाइट पे जाके चेक करेंगे तो वो ट्रैक ही नहीं होता वहां पे, या फिर वहां पे जो इन्फॉर्मेशन होती है वो काफी पुरानी होती है या फिर अपडेटेड नहीं होती। तो ऐसे में क्या है कि ऐसे में कस्टमर्स को प्रॉब्लम होती है ऑर्डर को ट्रैक करने में, और फिर कस्टमर जो है वो हमें कॉल करके कंप्लेन रेज करवाते हैं या फिर हमें कॉल करके जो है वो क्वेरी रेज करते हैं कि भाई हमारा शिपमेंट कहाँ पे है, हमें डिलीवर नहीं हुआ, कब डिलीवर होगा, वो सारी चीजें। तो यहाँ पे क्या कॉल्स का फ्लो या फिर जो भी कस्टमर सपोर्ट में फ्लो है वो बढ़ जाता है। तो अगर हमारी ऐसी कुरियर कंपनी है जिन्होंने हमें ट्रैकिंग नंबर दे दिया और जब हम उनकी वेबसाइट पर डाल रहे हैं और हमें एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि भाई हमारा शिपमेंट कहाँ पे है, एस्टिमेटेड डिलीवरी डेट इसकी क्या है, कब जो है वो ये शिप हुआ था, कब डिलीवर होगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन जब हमें मिल जाती है तो कस्टमर भी जो है उसको इजीली देख पाता है, वहीं से कस्टमर जो है वो उसको ट्रैक कर पाते हैं ट्रैकिंग लिंक से। तो यहाँ पे क्या है कि हमारी ज़्यादा बर्डन नहीं होती, हमें बार बार में कस्टमर को बताना नहीं पड़ता। कस्टमर्स आज के टाइम में अगर देखें तो इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि वो ट्रैक कर पाए। तो अगर कुरियर कंपनी की वेबसाइट और ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन सही तरीके से काम कर रही है तो ये हमारे लिए बेस्ट होता है और ये जो है वो हमें कुरियर कंपनी में देखना चाहिए। उसके बाद में देखिए हम जो यहाँ पे नेक्स्ट चीज देखते हैं वो देखते हैं एनडीआर रिपोर्ट। एनडीआर रिपोर्ट बेसिकली क्या होती है, जो ऑर्डर कस्टमर को डिलीवर नहीं हो पाई किसी भी रीजन की वजह से, जैसे मान लीजिए कस्टमर का एड्रेस वहाँ पे इनकम्प्लीट था या फिर कस्टमर का से कॉन्टैक्ट नहीं हो पाया, मोबाइल नंबर जो है वो कस्टमर का नहीं मिल रहा, या फिर किसी भी रीजन की वजह से कस्टमर को डिलीवर नहीं हो पाए, तो ऐसे केसेस में अगर हमें अपडेट मिल जाए टाइम से ही तो हम क्या है उसके ऊपर एक्शन ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए कस्टमर का एड्रेस इनकम्प्लीट था, कुरियर पर्सन जो वो कस्टमर को प्रोडक्ट डिलीवर करने के लिए गए, लेकिन वहां पे अगर वो डिलीवर नहीं कर पाए और हमें इंस्टेंट पता लग गया कि भाई ये पर्टिकुलर ऑर्डर है जो नहीं डिलीवर हो पाया या नॉन डिलीवरेबल में आ रहा है तो हम क्या है, हम कस्टमर को कॉन्टैक्ट करके उसका प्रॉपर एड्रेस ले सकते हैं या फिर जो भी उसके ऊपर एक्शन लेना है वो हम उसको ले सकते हैं, जैसे उसको होल्ड करवा सकते हैं या फिर वापस मंगवाना है, जो भी करना है वो उसके ऊपर एक्शन ले पाए। तो ऐसे में क्या रहता है कि हमारे रिटर्न जो है वो कम हो जाते हैं, हम अगर टाइम पे जो है वो उनके ऊपर एक्शन ले पाए तो। उसके बाद में नेक्स्ट चीज़ हमें देखनी होती है कि हमें कैश ऑन डिलीवरी की फैसिलिटी मिल रही है कि नहीं मिल रही। कैश ऑन डिलीवरी की फैसिलिटी अगर हमें कुरियर कंपनी प्रोवाइड करवाती है तो हमारे लिए वेल एंड गुड होता है, क्योंकि काफ़ी सारे कस्टमर जो है वो आज के टाइम में भी कैश ऑन डिलीवरी प्रेफर करते हैं प्रोडक्ट्स मंगवाने के लिए, ऑर्डर जो है वो मंगवाने के लिए। और एक चीज़ यहाँ पे ये देखी जाती है कि भी जो भी ऑर्डर्स मेरे जितने भी ऑर्डर रह रहे हैं, चाहे मेरे डेली के दो ऑर्डर हैं, चाहे दस ऑर्डर हैं, चाहे हज़ार ऑर्डर है, वो मेरी लोकेशन से पिकअप हो, मेरे को प्रोडक्ट जो है वो देने के लिए कहीं पे जाना ना पड़े। जैसे मान लीजिए कि मैंने कुरियर कंपनी के साथ में तो टाइप करके रखा हुआ है ऑर्डर भेजने के लिए, लेकिन मुझे क्या है वो डेली के पाँच दस जितने भी शिपमेंट होते हैं वो उनके ऑफिस में देने के लिए जाना पड़ता है। तो यहाँ पे मेरा टाइम भी वेस्ट हो रहा है, एनर्जी भी वेस्ट हो रही है। इसके साथ साथ ही जो टाइम मैं बिजनेस को इंप्रूव करने में लगा सकता था वो मेरी ये डे टू डे जो टास्क रहती है इसमें खराब हो रहा है। तो अगर प्रोडक्ट हमारे यहाँ से पिकअप हो रहे हैं तो ये चीज़ जो है वो वेल एंड गुड रहती है। तो देखिए ये सारी चीज़ें जो है वो हमें कुरियर कंपनी में देखनी होती है। अब बात आती है कि हम इन सब चीज़ों को कैसे मैनेज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए डिलीवरी एक कुरियर कंपनी है, आपने नाम भी सुना होगा, E-commerce इंडस्ट्री में काफी समय से जो वो काम कर रही है। तो उनका पैनल है डिलीवरी वन करके, जो उन्होंने थोड़े टाइम पहले लॉन्च किया था। अब देखिए डिलीवरी वन में बेसिकली क्या होता है कि हमें एक पैनल मिल जाता है जहाँ से हमारे जितने भी ऑर्डर रहते हैं हम उनको बुक कर सकते हैं, वन बाई वन भी कर सकते हैं, बल्क बुकिंग भी जो है वो हम कर सकते हैं। दूसरा, जैसे ही हम बुकिंग करते हैं उसके बाद में जो है वो हम उनके शिपिंग लेबल प्रिंट कर सकते हैं, वहाँ पे हमें जो शिपिंग लेबल मिल जाता है। शिपिंग लेबल प्रिंट करने के बाद में जो भी हमारे ऑर्डर्स रहते हैं हम उन ऑर्डर पे जो है वो शिपिंग लेबल लगाते हैं और शिपिंग लेबल लगाने के बाद में डिलीवरी के जो भी पिकअप पर्सन रहते हैं उनके पास में रिक्वेस्ट चली जाती है और वो हमारे जो भी वेयर हाउस है या फिर जहाँ से भी हम बिजनेस ऑपरेट करें वहाँ से जो वो हमारे प्रोडक्ट पिकअप करके लेके जाते हैं और वो आगे कस्टमर को डिलीवर होते हैं। साथ ही उनकी ट्रैकिंग डिटेल भी जो है वो हमें मिल जाती है ताकि हम कस्टमर्स के साथ में जो है वो ट्रैकिंग डिटेल शेयर कर पाए, कस्टमर को जो है वो ट्रैकिंग डिटेल दे पाए। दूसरा, हमें कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन भी जो है वो वहाँ पे मिल जाता है। तो अब देखिए डिलीवरी वन बेसिकली हमने क्यों चूज किया, तो एक तो यहाँ पे देखिए पेमेंट का ऑप्शन प्रीपेड वॉलेट मॉडल रहता है, तो मिनिमम पाँच सौ रुपये तक का भी हम जो है वो इसमें रिचार्ज कर सकते हैं। तो हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमें जो वो इसमें रिचार्ज करना पड़ता है। हमारे ज़्यादा शिपमेंट्स हैं तो हम ज़्यादा रिचार्ज कर लेंगे, अगर हमारे शिपमेंट किसी रीजन की वजह से कम है तो हम कम जो है वो इसमें रिचार्ज करेंगे। दूसरी चीज़ पिकअप की और वो सारी फैसिलिटी जो है वो हमें मिल जाती है और शिपमेंट को बुक करने की प्रोसेस जो है ना वो भी काफ़ी स्मूथ है। तो हमारी डे टू डे जो भी टास्क रहती है ना कुरियर से रिलेटेड वो हम वहाँ से मैनेज कर सकते हैं ईजिली। तो अब डिलीवरी वन यूज़ करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें बेसिकली डिलीवरी वन की वेबसाइट पे जाके सिंपली रजिस्टर करना होता है। रजिस्टर करने के बाद में हमें पैनल मिल जाता है, पैनल से हम जो वो शिपमेंट की बुकिंग कर सकते हैं, उनके लेबल प्रिंट कर सकते हैं और बाकी जो है वो पिकअप और वो सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हैं, एनडीआर मैनेज कर सकते हैं, सीओडी रेमिटेंस जो है वो हम देख सकते हैं, सीओडी के शिपमेंट भी जो है वो बुक कर सकते हैं। तो ओवरऑल E-commerce बिज़नेस की जो भी रिक्वायरमेंट होती है कुरियर से रिलेटेड वो सारी जो है वो हमारी वहाँ पे फुलफिल हो जाती है। तो इस तरीके से बेसिकली कुरियर से रिलेटेड पार्ट जो है वो मैनेज होता है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बाकी E-commerce से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।